हेलो फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे international price discrimination and dumping की। देखिए, अभी तक हम लोग price discrimination पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। आप microeconomics की प्लेलिस्ट में जाकर price discrimination वाला टॉपिक देख सकते हैं, वहां पे आपको इन डिटेल price discrimination मिल जाएगा। अब हम बात करेंगे international price discrimination and dumping की। बट टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए एक अनाउंसमेंट है। आप में से जो एस्पायरेंट्स यूपीएससी या स्टेट पीएससी एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और आप लोग सोचते हैं कि आप economics optional को लेकर चलेंगे, तो प्लीज चैनल को ज्वाइन करिए ताकि आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा फ्री रिसोर्सेज मिल सके। और यहाँ पे चैनल के अंदर हम लोगों ने यूपीएससी के को लेकर पीवाईक्यू के ऊपर एक सेपरेट प्लेलिस्ट है, जहां पे अभी मैंने इंटरनेशनल Economics के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस किया है। काफी सारे क्वेश्चंस आप लोगों को मिल जाएंगे वहां पे, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो सके। और साथ ही टेलीग्राम चैनल पे भी जुड़िए, जिसका लिंक आप लोगों को कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो ताकि आप लोगों को टाइमली नोटिफिकेशंस मिलते रहें। अब हम टॉपिक को स्टार्ट करते हैं, that is international price discrimination and dumping. तो सबसे पहले मैं आपको International Price Discrimination समझाऊंगी, उसके बाद मैं आप लोगों को dumping की डेफिनेशन बता दूंगी कि what is dumping. देखिए, International Price Discrimination word से ही पता चल रहा है कि इंटरनेशनल, इसका मतलब यहाँ पे कहीं ना कहीं हम एक ग्लोबल मार्केट की बात कर रहे हैं। हम लोग यहाँ पे दो मार्केट्स की बात करेंगे, एक फॉरेन मार्केट और एक हमारी डोमेस्टिक मार्केट। इसका मतलब price discrimination, अगर आप लोगों ने कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा तो मैंने वहां पे भी बताया था आपको कि price discrimination में सेलर क्या करता है, दो मार्केट्स को टारगेट करने की कोशिश करता है। ठीक है, यहाँ पे हम basically price discrimination of third degree की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे जब price discrimination of third degree की बात की जाती है तो आप लोगों को पता है कि सेलर क्या करता है, सेलर मार्केट को डिवाइड कर देता है इनटू सब मार्केट्स। तो यहाँ पे under the topic of international price discrimination हम लोग देखेंगे कि सेलर मार्केट को डिवाइड कर देगा इनटू फॉरेन मार्केट और डोमेस्टिक मार्केट। और जनरली जब हम price discrimination की बात करते हैं तो हम किसकी बात करते हैं, हम नॉर्मल सिनेरियो पे मोनोपोली की बात करते हैं। तो इसका मतलब जो मोनोपोलिस्ट है वो दो मार्केट्स को कैटर करेगा, एक डोमेस्टिक मार्केट और एक फॉरेन मार्केट।
अब जब हम डोमेस्टिक मार्केट की बात करेंगे तो डोमेस्टिक मार्केट में यहाँ पे क्या होगा, ये सिंगल सेलर है, मतलब डोमेस्टिक मार्केट के केस में ये क्या होगा, मोनोपोलिस्ट होगा। लेकिन अगर आप फॉरेन मार्केट को देखो तो फॉरेन मार्केट में मोनोपोलिस्ट को कॉम्पीट करेंगे और लोग भी, मतलब देयर फॉरेन मार्केट के अंदर हमें क्या देखने को मिलेगा, कॉम्पिटिटर्स देखने को मिलेंगे। तो उस लॉजिक से हम लोग क्या बोलेंगे कि फॉरेन मार्केट के अंदर परफेक्ट कंपटीशन होगा मार्केट स्ट्रक्चर। तो इसका मतलब हमारे पास एक मोनोपोली, एक मोनोपोली मार्केट स्ट्रक्चर होगा और एक परफेक्ट कंपटीशन मार्केट स्ट्रक्चर होगा। तो जब मोनोपोलिस्ट की बात की जाएगी, डोमेस्टिक मार्केट जहां पे मोनोपोली एग्जिस्ट करेगी, तो वहां पे प्राइसेस क्या होने वाले हैं, प्राइसेस हायर होंगे। क्यों हायर होंगे? बिकॉज वहां पे वो सोल सेलर है, सिंगल सेलर है। लेकिन परफेक्ट कंपटीशन जहां पे वो क्या होगा, वो प्राइस टेकर होगा। प्राइस टेकर इसका मतलब जो प्राइस मार्केट में प्रिवेल करेगा उसको उसी प्राइस में बेचना पड़ेगा, वो खुद से प्राइस को डिसाइड नहीं कर सकता। और परफेक्ट कंपटीशन पे प्राइस हमें क्या देखने को मिलेगा, as compare to monopoly market हमें क्या देखने को मिलता है, प्राइस कम देखने को मिलता है। तो पहला पॉइंट हमें क्लियर होना चाहिए कि फॉरेन मार्केट पे प्राइस कम होगा और डोमेस्टिक मार्केट पे प्राइस हाई होगा। ठीक है, यहां तक समझ आया? तो डायग्राम से समझाने की कोशिश करूंगी। देखिए यहाँ पे हमारे पास क्या है, जैसे हम मार्केट स्ट्रक्चर पे डायग्राम बनाते हैं, एक्स एक्सिस पे हम लिखते हैं आउटपुट, वाई एक्सिस पे हम लिखते हैं प्राइस या रेवेन्यू या कॉस्ट। ठीक है, आप जो लिखना चाहे तीनों लिख लेना। अब हमने क्या बोला कि यहाँ पे एक जगह वो मोनोपोलिस्ट है और एक जगह वो परफेक्ट कंपटीशन पे काम कर रहा है। जब हम परफेक्ट कंपटीशन की बात करते हैं तो एवरेज रेवेन्यू और मार्जिनल रेवेन्यू कर्व कैसी होती है, हॉरिजॉन्टल। तो यहाँ पे भी परफेक्ट कंपटीशन पे we have average revenue is equal to marginal revenue. But ये कौन सी मार्केट थी, ये आपकी थी कौन सी, वर्ल्ड मार्केट, फॉरेन मार्केट, इसीलिए हम इसको लिख देंगे डब्ल्यू। और हमारी जो डोमेस्टिक मार्केट है वहां पे वो कैसे बिहेव कर रहा है, मोनोपोलिस्ट की तरह। और मोनोपोलिस्ट में हमारे पास एवरेज रेवेन्यू कर्व कैसी होती है, this is the average revenue, और मार्जिनल रेवेन्यू कैसी होती है मोनोपोलिस्ट की, ऐसी होती है, मैंने आपको बताया था। और ये कौन सी मार्केट है, होम। ठीक है, यहां तक क्लियर हुआ। अब हमारे पास average revenue, marginal revenue, होम की भी, होम मार्केट और फॉरेन मार्केट दोनों की है। अब जब हम किसको देखते हैं, जब हम इक्विलिब्रियम की बात करते हैं, हम लोग क्या कहते हैं, इक्विलिब्रियम में MR is equal to MC। इसका मतलब हमें यहाँ पे एमआर तो हमारे पास है, we need MC curve. तो यहाँ से I am drawing MC curve, जो मार्जिनल कॉस्ट कहाँ की होगी, दोनों मार्केट्स की, बिकॉज कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन चाहे वो डोमेस्टिक पे सप्लाई कर रहा है चाहे वो फॉरेन मार्केट पे सप्लाई कर रहा है, कर्व हमारी सेम होती है, ठीक है, कर्व में डिस्टिंग्विश मत करना। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे this is MC curve, this is MR, M A R, A R, M R, clear. अब यहाँ पे परफेक्ट कंपटीशन को वो कहाँ पे कर, इंटरसेक्ट कर रहा है, इस पॉइंट को मार्क करना ई। यहाँ तक समझ आया? तो यहाँ पे हमारा जो आउटपुट होगा, ये चीज स्टेप ध्यान से देखना, हमारा जो आउटपुट होगा वो कितना होगा, OM is the output at PW price. Why I am writing PW? Because यहाँ पे पीडब्ल्यू वाला ही एवरेज रेवेन्यू है और price is equal to average revenue होता है। तो हम लोगों ने देखा यहाँ पे पीडब्ल्यू इतना प्राइस होगा टोटल जो वर्ल्ड मार्केट पे होगा, because AR is equal to MR, हम इस कर्व को देख के बात कर रहे हैं। और टोटल आउटपुट भी आपका कितना है, OM। अब सेलर को क्या करना है, सेलर को इस आउटपुट को डिवाइड करना है between the domestic market and the world market. इसका मतलब OM में से कुछ पार्ट डोमेस्टिक मार्केट के लिए रहेगा और कुछ पार्ट कहाँ चल जाएगा, वर्ल्ड मार्केट के लिए। अब यहाँ पे हम लोगों को क्या देखना होता है, हम लोगों को आउटपुट निकालने के लिए कंडीशन ये देखनी होती है। तो ये तो हमने वर्ल्ड मार्केट का देखा, लेकिन हम लोग किसकी देखेंगे, अब हम कंपोजिट कर्व देखेंगे, हम टोटल कर्व देखने की कोशिश करेंगे दोनों मार्केट्स की। कौन सी कर्व, एमआर, ठीक है, कौन सी कर्व देखनी है, यूनिट मार्जिनल रेवेन्यू। तो यहाँ पे अगर हम इस कर्व को देखेंगे, ये क्या बनेगी, ये हमारी कंपोजिट कर्व बनेगी, किसकी, मार्जिनल रेवेन्यू की, होम, होम मार्केट के लिए और फॉरेन मार्केट के लिए। तो इसको याद रखना, इसको हम मार्क कर देते हैं as B F E D. हमारी बी एफ ई डी क्या होगी, it is a composite curve. मैं क्या वर्ड यूज कर रही हूँ, कंपोजिट, मतलब दोनों मार्केट्स की कंबाइंड कर्व क्या है, marginal revenue curve, this is the. और कंबाइंड के हिसाब से भी आप देखोगे तो यहाँ पे ई पे ही इंटरसेक्ट कर रहा है एमआर और एमसी।
ठीक है, तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमारा टोटल आउटपुट होगा ओ एम। और ये, ये हमारी, मैंने आपको अभी बताया, ये हमारी किसकी कर्व थी, ये हमारी इंटरनेशनल मार्केट की कर्व थी। दैट इज वाई ये प्राइस कहाँ पे जाएगा, ये प्राइस हो जाएगा वर्ल्ड मार्केट के हिसाब से। तो वर्ल्ड मार्केट का हमने देख लिया, अभी ये देखना है हमें कितना डिवाइड करेंगे, बट हमें किस पे देखना है, हमें होम मार्केट का देखना है। ठीक है, तो होम मार्केट में हमें यही चीजें देखनी है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग क्या करेंगे, M R is equal to M C देखेंगे, बट हम लोगों को क्या ध्यान रखना है, मार्जिनल रेवेन्यू दोनों मार्केट्स में क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। Marginal revenue should be same in both the markets. तो मार्जिनल रेवेन्यू, अगर मैं वर्ल्ड मार्केट की बात करूं तो मार्जिनल रेवेन्यू कितना है, यहाँ पे वाई एक्सिस पे हमारा क्या होता है, रेवेन्यू भी होता है, कॉस्ट भी होता है, प्राइस भी होता है। तो हमारा वर्ल्ड मार्केट के अंदर कितना रेवेन्यू है, it is equal to this much, M E is the revenue. इसका मतलब M R is equal to M C होता है। तो हमारा वर्ल्ड मार्केट के अंदर marginal revenue is equal to marginal cost, that is equal to M E. इसका मतलब होम मार्केट में हम उतना आउटपुट सेल करेंगे जहां पे हमारे पास क्या होगा, जहां पे हमारे पास एम आर क्या हो जाएगा, M R is equal to M E. तो इसके पैरेलल मुझे लाइन ड्रॉ करनी है। तो यहाँ पे मेरी मार्जिनल रेवेन्यू कर्व कौन सी है, marginal revenue in the home country मेरी कौन सी कर्व है, this, this is the line. अब यहाँ पे मुझे अल्टीमेटली एम ई यहाँ से इस लाइन के बराबर मुझे लाइन यहाँ पे ड्रॉ करनी पड़ेगी। अगर मैं यहाँ पे करूं तो क्या होगा, मेरा marginal revenue in the home country क्या हो जाएगा, ग्रेटर। बट मुझे क्या करना है, मुझे एम ई के बराबर ड्रॉ करना है। एम ई के बराबर कहाँ करूंगी मैं, मेरी ये लाइन आएगी। समझ आया? तो यहाँ पे मार्जिनल रेवेन्यू और मार्जिनल कॉस्ट बराबर है होम मार्केट और वर्ल्ड मार्केट में। तो हम लोग बोलेंगे एफ एन, एफ एन हमारा क्या हो जाएगा, marginal revenue in the home country. और आउटपुट डिटरमिन करने के लिए, प्राइस डिटरमिन करने के लिए हमें कौन सी कर्व देखनी होती है, हमें एवरेज रेवेन्यू कर्व देखनी होती है, because average revenue is equal to your price. ठीक है, तो यहाँ पे होम मार्केट में पीएच प्राइस हो जाएगा और O N output home country में होगा, और एनएम कहाँ पे चला जाएगा, वर्ल्ड मार्केट में। तो O N output home country के लिए एट प्राइस पीएच।
और एन एम कहां पे जाएगा? वर्ल्ड मार्केट पे जाएगा। प्राइस कौन सा होगा? पीडब्ल्यू। डायग्राम समझ आई? ठीक है, समझ आ गया सबको? एक बार वापस से एक्सप्लेन कर दूं। देखिए एक बार वापस से एक्सप्लेन करती हूं, ध्यान से देखना, ठीक है। अब मैं थोड़ा जल्दी करूंगी। Output, this is the price. हमने बोला P W, A R W is equal to M R W, this is the average revenue and marginal revenue curve of the world market. और उसी तरीके से we have average revenue of the home country and marginal revenue of the home country. Clear? अब हमें क्या चाहिए था? हमें एमसी कर्व चाहिए थी। हमने बोला this is the MC. Why MC? Because equilibrium के लिए हमें MC is equal to MR देखना पड़ता है, यही देखना पड़ता है। अब हमने देखना है कंपोजिट कर्व। कौन सी कंपोजिट कर्व? मार्जिनल कॉस्ट तो एक कर्व है हमारे पास, लेकिन मार्जिनल रेवेन्यू हमें इकट्ठा चाहिए for the home country and the world market. तो हमने बोला this is the marginal revenue curve for the home country and the world market. अब हमने क्या देखना है? MC is equal to MR. तो एमसी और एमआर कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं? एट दिस पॉइंट। इस पॉइंट को आप मार्क कर दो E. E is the equilibrium point. इसका मतलब टोटल आउटपुट कितना प्रोड्यूस होगा? OM, और किस प्राइस पे होगा? ओपी। P, मैंने कैसे देखा? एवरेज रेवेन्यू को देखा, ठीक है। प्राइस के लिए I always, uh, uh, observe the average revenue curve, ठीक है। आप लोगों को भी एवरेज रेवेन्यू के हिसाब से प्राइस देखना है। तो ये प्राइस किसका होगा? वर्ल्ड का, because average revenue of the world market. यहां तक क्लियर? अब हमें क्या देखना है? क्वांटिटी और प्राइस क्या होगा होम मार्केट में। तो हम क्या देखेंगे? जो मार्जिनल कॉस्ट और मार्जिनल रेवेन्यू की वैल्यू आपकी वर्ल्ड मार्केट में है वही होम मार्केट में होनी चाहिए, बिकॉज दोनों मार्केट में एमसी एमआर बराबर होना चाहिए। तो वर्ल्ड मार्केट में कितना है हमारे पास? एमई। तो एमई के बराबर मुझे मार्जिनल रेवेन्यू होम मार्केट में चाहिए, और वो तभी पॉसिबल है जब मेरा मार्जिनल रेवेन्यू क्या होगा? It is equal to this line, और ये कितना है? It is equal to F N. लेकिन मुझे प्राइस देखने के लिए क्या देखना है? मुझे एवरेज रेवेन्यू देखना है। इसका मतलब मैं एवरेज रेवेन्यू तक ये लाइन एक्सटेंड करूंगी और बोलूंगी this is the price in the home country. और इस अकॉर्डिंग हमें क्या देखने को मिला? होम कंट्री पे प्राइस होगा पीएच और क्वांटिटी होगी ओएन, और वर्ल्ड पे प्राइस क्या होगा? पीडब्ल्यू और क्वांटिटी कितनी होगी? रिमेनिंग ओएन ओएम, ठीक है। तो ये आपको पता चल गया it is the international price discrimination, जहां पे डिफरेंट प्राइसेस है होम और वर्ल्ड मार्केट पे। क्लियर? अब हमारा बचा dumping. Dumping में हम लोग क्या देखते हैं कि जब वर्ल्ड मार्केट के अंदर प्राइसेस क्या होंगे? कम होंगे, As compare to home market, तो हम उसको क्या बोलेंगे, हम उस प्रोसेस को बोलते हैं dumping. तो आप इसको डिफाइन कर सकते हैं कैसे, व्हेन अ सेलर और अ प्रोड्यूसर जो लिखना चाहे charges a lower price in the world market, जो अभी हमने देखा डायग्राम, अगर dumping पे क्वेश्चन आ जाएगा तो आप लिख लेना in the world market then home market, then it is known as dumping. Clear यहां तक सबको? ठीक है, टॉपिक क्लियर हो गया आपको। लेकिन जब भी आप ये टॉपिक देखोगे साथ में price discrimination वाला जरूर देख लेना, ठीक है। तो यहीं पर टॉपिक खत्म करते हैं। Please like, share, subscribe and comment and thank you for watching और see you in the next class.